हेलो फ्रेंड्स, सीखते हैं आज ये लुक। सबसे पहले टिश्यू से क्लीन करना है पूरे फेस को बहुत अच्छे से, प्रेशर के साथ क्लीन करना है, ऑयल नहीं रहना चाहिए। आज का मेकअप बहुत जल्दी जल्दी फटाफट करना है। फिर मैंने टोनर अप्लाई करा है, पूरे फेस पे अच्छे से मैंने स्प्रे करी है। टोनर अप्लाई करने के बाद मॉइस्चराइज़र, मॉइस्चराइज़र मैंने प्लूम का लिया है। प्लूम का मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने के बाद मैं यहाँ ले रही हूँ एक कंसीलर माई ग्लैम का, जो मेरी स्किन से डार्क टोन है। मैं उसे अपने माउथ एरिया पर और आईज़ के नीचे और ऊपर दोनों साइड अप्लाई करूँगी, क्योंकि मेरे डार्क सर्कल बहुत ज़्यादा हैं तो मैं कंसीलर ऊपर भी अप्लाई करती हूँ। फिर मैं यहाँ हुडा ब्यूटी के फाउंडेशन ले रही हूँ, एक डार्क और एक लाइट शेड, दोनों की मैं वन वन ड्रॉप ले ली है और मिक्स करके मैं पूरे फेस पे इसे अच्छे से एक डॉट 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 बनाकर पूरे फेस पे अप्लाई करूँगी और ब्यूटी ब्लेंडर से बहुत अच्छी तरह ब्लेंड करना है, क्योंकि हुडा ब्यूटी बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है। मैं ब्लेंडर पे सेटिंग स्प्रे मारकर फेस पे अप्लाई कर कर रहा है मैंने, पूरे फेस पे अप्लाई कर लेना है इसे। और फिर मैं यहाँ ले रही हूँ, यानी कि हाईलाइट हाईलाइटर लिया है मैंने यहाँ, हाईलाइटर फॉरएवर फिफ्टी टू का है। और फिर कंटोर, कंटोर मैंने क्रायोलान की सुप्रा पैलेट से उठाया है। नोज़ को अच्छे से कंटोर करना है और फिर सबको अच्छे से ब्लेंड करना है। मैं यहाँ पे ब्लश लगाना भूल गई हूँ। ब्लश मैंने लिपस्टिक पैलेट में से लिया है और लिपस्टिक पैलेट में से ब्लश लगाने के बाद मैं सबको बहुत अच्छे से ब्लेंड करूँगी। लेकिन ये याद रखना है, ब्यूटी ब्लेंडर को जिधर से आप चला रहे हैं, चाहे वो कंसीलर पे, करेक्टर पे, हर बार टर्न करके चलाना है। एक, एक जगह से कभी मत चलाना, सब कुछ मिक्स मैच हो जाएगा नहीं तो। सब कुछ अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैं यहाँ पाउडर से पैक करूँगी। के ब्यूटी का मैंने पाउडर लिया है और पिज़्ज़ा पफ से मैं उसे अच्छे से पैक करूँगी। मैं पाउडर की क्वांटिटी बहुत कम ले रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा पाउडर जो है वो वो ब्रेक करता है हमारे मेकअप को। तो मैं बिल्कुल हल्का हल्का सा पाउडर लगाऊंगी सेट करने के लिए, नोज़ पर, आईज़ के नीचे। और मैंने पाउडर सेटिंग कर ली है। पाउडर सेटिंग के बाद अब मैं यहाँ करूँगी अपना आई मेकअप शुरू। आई मेकअप में मैंने डार्क ब्राउन कलर लिया है क्रीज लाइन के लिए, और मैं क्रीज लाइन को अच्छे से ब्लेंड करूँगी दोनों आईज़ पर। ब्राउन कलर जो है बहुत अच्छे से जब ब्लेंड हो जाए, मैं अपने आलमंड पर सिमर अप्लाई कर रही हूँ गोल्डन कलर का। और ये एक मेकअप जो है वो बहुत फटाफट होने वाला मेकअप है। लाइनर लिया है मैंने यहाँ, लाइनर जो है अप्लाई करने के बाद मैंने विंग लाइनर अप्लाई करा है।
फिर मैं काजल लगा रही हूँ कीको का। काजल बहुत अच्छा है ये, आप यूज़ करके देखना। बिल्कुल भी बहता नहीं है, यानी चाहे आप रो लो, धो लो, आँखों में ऐसे के ऐसे ही रहेगा। आईब्रो पेंसिल से मैं आईब्रो फिलिंग कर रही हूँ। मैं ज़्यादा यहाँ ब्रो जेल वगैरह नहीं यूज़ किया है मैंने, सिर्फ़ पेंसिल से हल्की हल्की फिल कर रही हूँ मैं अपनी आईब्रो को, जो एकदम नेचुरल सा लुक दे। आप देख सकते हैं मेरी पेंसिल किस तरह चल रही है। उसके बाद मैं नीचे पिंक कलर से अपने काजल को सेट कर रही हूँ। फिर मैंने लिप लाइनर लिया है लिप को शेप देने के लिए। और उसके बाद लिपस्टिक लिपस्टिक मैंने न्यूड कलर की ली है। लिपस्टिक अप्लाई करने के बाद आप मेरा फाइनल लुक देख सकते हैं। ये मेरा फाइनल लुक है। और अब मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ। हाइलाइटर मैं भूल गई थी। हाइलाइटर अप्लाई करते हैं। अरे वाह, हाइलाइटर लगाने के बाद तो स्किन एकदम चमक गई है। अब मेकअप फिक्स कर देंगे मेकअप फिक्सर से। मेकअप फिक्सर मैंने मेकअप स्टूडियो का लिया है।